कितनी बहुमत से जिता होगे हैं आपने आज मुझे इतना प्रेम दिया कि मुझे शर्मिंदा कर दिया और मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि आपके इस प्रेम का मैं कॉंग्रेस पार्टी और दिपिंडर जी कभी मेरा दर नहीं कर सकते जब मैं राजनीती में आई तो मेरे बच्छे खुश थे अच्छा है ममी अच्छा काम करोगी मेरी बेकी में मुझे से एक चीज कही काहां कि भेगो राजनीती में आ रही हो लेकिन ये जो नेगिटिविटी है ना जुसको हिंडी में नकार आतमक्ता कहते हैं ये कभी मत करना, हमेशा अच्छी अच्छी बातें करना, तो बच्चों के मन से जो बात निकलती है, वो हमेशा सही होती है, और जो पिछले तीन महीनों में जब से मैं राजनीती में आई हूँ, मैंने इतनी नकारात्मक्ता देखी है, इतने जभूत, इतने दुश्प्रचार देखे हैं, कि सच मुच दिन करता है कि इसको बदल डाले। तो आज आपने इतना लंबा रोड़ शो कराया है कि ठका दिया, इसलिए लंबा आशन नहीं दोंगी, लेकिन ये जरूर कहूंगी, कि देखिए, जो राजनीती आज आज आपके सामने है, वो घलत राजनीती, सचाई पर अधारिक महीं है, जूटे प्रचान होते हैं, आप टीवी खोलते हैं, आपको कुछ दिखता है, आप अख़बार खोलते हैं, आपको बदाया जाता हो, आप जहां भी देखते हैं, आपको यह प्रचार दिखता है, कि भगवान जाने कितना दिकास हो गए इन परत सालों में, जो साथ सतन सालों से नहीं हुआ, सचाई यह है, सचाई यह है, कि जहां जहां मैं जाती हूँ, मुझे दुख और पीरा दिखती हैं, यहां इन दुकानदारों की पीरा, जिन पर GST को बगएर सोचे समझे ठोपा गया, आप सब की पीरा, जब आपको बताया गया कि बहाँ बड़ी देश भगती है, आपकी नोट बंदी के लिए आप लाइन में खड़े हो जाईए, आप सब की पीरा, जब नोट बंदी की कि पाच साल में हर साल ये बड़ा था कि हर साल दो करोड रोजगार बलेंगे, और नतीज़ा क्या निकला, पाच सालों में सुन लीजिए, पाच सालों में पाच करोड रोजगार घटे हैं, पाच करोड रोजगार घटे हैं, चौपिस लाट सरकारी नोकरियां खाली पड़ किसानों के लिए कुछ नहीं किया किसान को इतना प्रधान किया है कि 12000 किसानों ने आत्म एत्या की हजारों की प्रधार न्म किसान कि किसानों को नाजवानों को छोटे ब्याकारियों को दो को नकर लेते हैं, चलिए किसान संवान योजिना निकाल लेटे हैं, चलिए कोई ऊं स्क्रीन की तो शहीदों की बात करते हैं, उनके नाम पर वोट मांते हैं, रास्टवाद की बात करते हैं, मैं पूछती हूँ, किस तरह के रास्टवादी हैं, किस तरह के रास्टवादी हैं, जो शहीदों के नाम पर वोट मांते हैं, किस तरह के रास्टवादी हैं, जो ना जमानों को न किस तरह इसके राष्टवादी है जो खिसानों से मिलने का पांच मिलत समय नहीं निकाल सकते यह राष्टवाद नहीं है भाईयों गैनों यह राज नीती है आप जागरुक है इसको पूरी तरह से समझ लीजिए क्योंकि आपकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज यह क EP को भी अपमालिद करते हैं कि कि इनकी राज्णीती सिर्फ एक है कि किसी बी तरह से किस तरह से हम सब्सक्राइए आज के सब्सक्राइए में झालों कि लोग तंत्रिकों नश्ट कर देंगे उन संस्थां को नश्ट कर देंगे जो आपको सुरक्षित रखती है लोग तंत्रिक संस्थां क्या होती है वह यही होती है जो जनता की शक्ती जनता के हातों में रखती है आज आप प्रदर्शन करते हैं आपको पीता जाता है आप आवाज रठाते हैं आपकी आवाज बंद की जाती है आप अपने अभिकार मांगते हैं आपकी आवाज बंद की जाती है आज स्थिती यह है कि यहां के रोतक के सेना में के सबसे जादे नाजवान रोतक के हैं जो सेना में मैं कानपर जा रही थी मैं कानपर रोडशो के लिए जा रही थी रास्ते में मैंने एक इस्तिहार देखा एक बार फिर मोडी सरकार उसके साथ लिखा था O.R.O.P. का उफार सेना को दिया है सरकार ने उफार शब्दों का चैन देखिए उफार का मतलब है कि कोई अहसान कर रहा है आप पे जो हमारी सेना पे खड़ा होता है जो शहीन होता है हमारे देश के लिए क्या आप उसको अपना हक देके उस पर कोई उपकार कर रहे हैं कोई सेने के बार पूरा भी नहीं दिया तो यह सिर्फ और फ्रचार करते हैं और जूटे प्लचार करते हैं यह एहसास कि नेताओं को जंदाने बनाया है पहले इन से दूर हो गया है जंदा सेना का तूच चुका है यह बूल गये है कि जितने भी नेता मंस पे खड़ जाते हैं जंता बनाने वाली होती है पूरी तने से भूल गए है अहंकारी बन गए है ये सोचते हैं कि सारी सत्ता उनी की है लेकिन भेनों और भाईयों ये लोग तंत्र है सत्ता आपकी है आपने दिया है उखार आपने किया है असान हम पर भी किया है आज मेरे बच्चे फूलते फलते हैं, मेरा अप्छा जीवन है, मेरा परिवाल मजबूत है, तो आपने बनाया है, यह हमारी कोई उपलब दी नहीं है, लेकिन इसलिए आज जिस दौर से यह देश गुजर रहा है, इसको आप अच्छी तरह से समझेए, क्योंकि सबसे बड़ इस देश को लोक्तंत्र को बचाना है, इस देश को मजबूत रखना है, अपनी शक्ति अपने हाटों में रखनी है, तो बदल डालिए यह सरकार, बदल डालिए यह सरकार, यह नकारात्मक और बेदर्द राजलीती इस देश से निकाल दीजिए, इस देश में वो राजलीत इस्थापत करिए जिसके नेतां आपके सामने आपके मुद्दे उठाएं जिसके नेतां आपके सामने आपको ये बताएं कि आपके लिए क्या करने वाले हैं कि आपके लिए क्या योजनाय है, कौन सी गोशनाय है, कौन से कारिक्रम है ताकि आप मजबूत बने, आपके भविश्य मजबूत बने, आपके बच्चों के भविश्य मजबूत बने आप ऐसी राजनीती का समर्थन करना बंद कर दीजिए जो पूरी तरे से सिर्फ सत्ता के गेरों गेराओं में है सत्ता के मुँमाया में है और आपको भूल चुकी है अब समय आ गया है चुनाव का समय है दिपिंदर जी ने आपके लिए काम करके दिखाया आपके लिए समर्पित रहे आपके लिए समर्पित रहे एक सची राजनीती का मिसाल है आप इनको आगे बढ़ाईए अपनी देश को आगे बढ़ाईए और एक ऐसी राजनीती इस देश में लाईए जिस पर आप सब को गर्भो बहत हो गया ठक गया है ये देश इस नकारात्मकता से ठक गया है ये देश सवाल उठा रहा है जवाब मांग रहा है जो वजन अपने पाथ साल पहले किये वो फूरे क्यों नहीं किये जवाब दे बनाईए नेताओं को भाजब्पा के बड़े से बड़े प्रधान मंतरी से लेकर जो भी यहां आएंगे जवाब मांग ये उनसे आपके लिए काम क्यों नहीं किया जब अमरीका जा सकते थे जब जापान जा सकते थे जब पाकिस्तान विर्यानी के खाने के लिए जा सकते थे तो आपके बीच क्यों नहीं आए तो किसी एक गाओ में प्रवेश क्यों नहीं किया किसी एक गाओ में किसी एक गरीब परिवार किसी एक किसान से परिवार किसी भी शहीद के परिवार तक क्यों नहीं गए ये पूछने के कि आपके हालात क्या है आप किस मुसीबतों से गुजर रहे हैं लेकिन इनके पास समय नहीं है सिखा दीजिए सबक भाईों और बैनों समय आ गया है और आपकी जागरुता आपकी सबसे बड़ी देश भटती है आपकी जागरुता इस देश को बचाएगी आपकी जागरुता इस देश को मजबूत बनाएगी यहीं बाते करनी थी अब जर आप पोलिंग पे जाएंगे तो मेरी बातों को ध्यान से याद रखिए हम के में मत लीजिए ठीक है आप सब में इतना इतना प्याश दिया आप दुबारा में आपको धन्यवाद देना चाहती हूं आप भी ठट गए होंगे मुझे भी दिन्दी धना है आप सब को बात बात धन्यवाद जाहिंद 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 आप सभी का तो आज यह इतिहास बनाने का काम किया है सभी आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद